बिना पुन्य की ये पुन्य का फल सबको चाहिए, लेकिन पाप करके भी पाप का फल किसी को नहीं चाहिए इस तरह ना कमाओ की पाप हो जाए इस तरह खर्च ना करो की कर्ज हो जाए इस तरह ना खाओ की मर्ज हो जाए इस तरह ना बोलो की कलेश हो जाए इस तरह ना चलो की देर हो जाए इस तरह ना सोचो की चिंता हो जाए छोटा बन कर रहोगे तो मिलेगी हर बड़ी मनजिल बड़ा होने पर मां भी गोच से उतार देती है जूट बोलकर रिष्टे उलजाने से अच्छा है सच बोलकर समझा लिये जाए क्योंकि सच्चाई देर सबेर सामने आही जाएगी मदद करना सीखिये फाइदे के बगए मिलना जुलना सीखिये मतलब के बगए जन्दगी जीना सीखिये दिखावे के बगए आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कभी किसी को बाधा नहीं पहुचाता और दूसरों को बाधा पहुचाने वाला व्यक्ति कभी आगे नहीं पड़ता कभी किसी अच्छे इंसान से गलती हो जाए तो भी सहन कर लो क्योंकि मोती अगर कचरे में भी गिर जाए तो कीमती रहता है गुसा अकेला आता है मगर हमेशा सारी अच्छाई ले जाता है सब्रभी अकेला आता है मगर हमेशा सारी अच्छाई दे जाता है एक छोटी सी चीटी आपके पैर को काट सकती है पर आप उसके पैर को नहीं काट सकते इसलिए जीवन में किसी को छोटा ना समझे वह जो कर सकता है शायद आप ना कर पाए अगर कोई व्यक्ति आप से जलता है तो ये उसकी बुरी आदत नहीं है बलकि आपकी काबिलियत है जो उसे ये काम करने पे मजबूर करती है समाज में बदलाव क्यों नहीं आता क्योंकि गरीब में हिम्मत नहीं मध्यम में फुर्षप नहीं और अमीर को जरूरत नहीं किसी की अर्थी यात्रा में जाओ तो ये मत समझना कि आप उसे उसकी मन्जल पर ले जा रहे हैं बलकि यहां समझना की अर्थी पर लेटा इंसान बुर्दा होकर भी तुम्हें तुम्हारी मंजल दिखाने ले जाना है जो लोग आप से जलते हैं उन लोगों से नफरत कभी मत करना क्योंकि यही वो लोग हैं जो ये समझते हैं कि आप उनसे बैतर हैं जो आपकी खुशी के लिए हार मान लेता है आप उससे कभी जीत नहीं सकते आप अपनी जिंदगी की तुलन अन्य लोगों के साथ मत करो सूर्य और चंद्रमा दोनों ही चमकते हैं लेकिन अपने अपने समय कर मंदर में वो भगवान है जिसे हमने बनाया संतोष जैसा कोई सुख नहीं है लोग जैसी कोई बिमारी नहीं है और दया जैसा कोई पुन्य नहीं है कई बार चुप रहना बुजदिली नहीं बलकि समझदारी और वक्त का तकाजा होता है जो अग्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो अग्यानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है परन्तु जो अभीमानी होता है उसे कोई भी नहीं समझा सकता उसे वक्त ही समझाता है ताकत के संग नेक इरादे भी रखना वरना ऐसा क्या था जो रावन हार गया संसार जरूरत के नियमों पर चलता है सरदियों में जिस सूरज का इंतजार होता है उसी सूरज का गर्मियों में तिरसकार भी होता है आपकी कीमत तब होगी जब आपकी जरुवत होगी अपने रहस्य किसी को भी मत बताओ ये आदत आपको खत्म कर देगी छोटी मोटी घटना से हताश मत होईए जो चंदन गिस जाता है उसे भगवान के मस्तप पर लगाया जाता है और जो नहीं गिस था वह सर्फ जलाने के काम भी आता है समय जिसका साथ देता है वह बड़े बड़ों को मात देता है अमीर के घर पर बैठा कवा भी सबको मोर लगता है और गरीब का भूका बच्चा भी सबको चोर लगता है इनसान की अच्छाई पर सब खामोश रहते हैं और चर्चा अगर उसकी बुराई पर हो तो गुंगे भी बोल पड़ते हैं मंदिरों में क्यों ढूंडते हो उसे वो तो वहां भी है जहां तुम गुना और अपराद करते हो कौन कहता है जैसा संग वैसा रंग इनसान लोमडी के साथ नहीं रहता फिर भी शातिर है इनसान शेर के साथ नहीं रहता फिर भी कुरूर है और तो और इंसान वो फित्रत है जो पुट्टे के साथ रहता है फिर भी वफादार नहीं है कोई अगर आपके अच्छे कार्य पर संदे करता है तो करने देना क्योंकि शक्स सदा सोने की शुद्धता पर किया जाता है कोईले की कालिक पर नहीं साप के दांट में, बिच्छु के डंक में, मदु मकी के सर में और इंसान के मन में कितना जहर भरा पड़ा है बता पाना मुश्किल है धन का घमन दो ही लोगों को होता है जिसे खांदानी जायदाद मिली हो और जिसने धोके से पैसा कमाया हो सत्य की भूक सबको है, लेकिन जब सत्य परोसा जाता है तो बहुत कम लोगों को ही इसका स्वाद अच्छा लगता है हमें कितने लोग पैचानते हैं यह माइने नहीं रखता बलकि किस वज़े से पैचानते हैं यह बहुत माइने रखता है